आज मैं इसको अन्बॉक्स करने वाला हूं यह एक पेंटिंग सेट है या एक ड्रॉइंग सेट जो बिगिनर्स को बहुत यूसफुल होती है तो देखिए मैं इसको अन्बॉक्स करता हूं तो आप पुरा देखिए वीडियो को इसमें कौन से कौन से टूल्स आपको मिलते हैं जिससे आप एक अच्छी पेंटिंग स्केचेश कर सकते हैं और यह बिगिनर्स के लिए बहुत यूसफुल है तो पहले हमें मिलता है एक ड् करने के लिए बुक्स पेपर्स बहुत स्मूथ है इसके आप देख सकते हैं अगर आप खरे देंगे तो उसके बाद हमें मिलता है एक क्रेओन वैक्स जो वैक्स क्रेओन भी बूलते हैं हम बहुत अच्छे क्वालिटी के हैं कुछ बारा शेड्स है इसके अंदर आपको कोल है देना है उसके बाद इसमें मिलते हैं गलीटर्स बहुत हम कम यूज करते हैं के बहुत इंपॉर्टेंट यह बी कोई चमप की दार या कोई हायलाइट करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है एक अच्छे होते हैं इसमें भी कुछ 12 शेड्स है यह double side pencils हैं इसमें हमें holders दिया है ताकि हम एक साइट से shade करें तो दुसरे साइट को कुछ हाम ना पहुचे तो देख सकते हैं मैं ऐसा लगा सकते हैं और इसमें शापनर भी दिया है और अच्छे हैं बहुत अच्छे qualities के में लेंगे आपको तो आप मैं बोलूंगा beginners के लिए बहुत useful है एक्षण मुझे भी गिफ्ट मिला है तो मुझे मालूमने इसमें क्या क्या है देखते अभी इसमें है कलर वाटर कलर एक केक कलर जो बुलते हैं हम केक साइस कलर तो आप देख तकते हैं इसको इसमें भी कुछ बाराशेट से एक खुलने राइक मेंट रूप जा अगला है एक पलाउंड शेफ ब्रश जिसने पैंटिंग कर सकते हैं तो इसमें 12 अच्छे आौली एक शॉपनर एक रेजर इसमें डॉम्स के पेंसिल दिये गए हैं मैं थोड़ा सब्प्राइज हूँ हमें एक केचिंग पेंसे या एजबी फॉर्बी के कुछ पेंसिल दिये होते हैं तो भी अच्छे होते हैं लेकिन बड़ अच्छा ही है और हमें एक ऑईल पेश्टर्स कलर दिये गए हैं यह बहुत यूसफुल से ऑईल पेश्टर्स बहुत जगह पेंपोर्टेंट होते हैं जिस पर हम हाइलाइट मतलब कलर इंक लिए बहुत अच्छे हैं इसके अंदर हमें स्क्रैचर भी है इसके अंदर जो ब्लेंडिंग के लिए बहुत यूसफुल एक शेड बहुत हाइलेटिंग के लिए डार्क आउटलेंड के लिए बहुत यूसफुल होते हैं और एक पैकेट है तो आपको मैं एक सिनेमेटिक लूग देता हूं उसका क्या क्या है हमारे पास और अगर आपको पसंद आये तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और मुझे बता इस